Good afternoon all of you. एक बार फिर से आप सभी का SHREE BALAJI EDUCATION GROUP में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं ATT, anti tubercular therapy. Anti tubercular therapy पढ़ने से पहले एक बार हम फोकस कर लेते हैं आज का थॉट ऑफ डे पे। तो आज का थॉट ऑफ डे है, जब टूटने लगे हौसला तो बस ये याद रखना, जब टूटने लगे हौसला तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते। ढूंढ लेना अंधेरे में ही मंजिल अपनी दोस्तों, ढूंढ लेना अंधेरे में मंजिल अपनी दोस्तों, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। इसी के साथ में शुरुआत करते हैं हम आज की क्लास की ATT, ATT anti tubercular therapy, anti tubercular therapy means वो ड्रग्स, वो ड्रग्स जो टीबी को ट्रीट करने को, टीबी को रोकने में काम आती है, उसको हम क्या बोलते हैं? Anti tubercular therapy. एंटी मतलब अगेंस्ट, ट्यूबरकुलर मतलब जो ट्यूबरकुलोसिस है उसके अगेंस्ट। ऐसी ड्रग्स जो ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट काम करती है उसको हम क्या बोलते हैं? ATT. ऐसी ड्रग्स जो ट्यूबरकुलोसिस को ट्रीट करने में काम आती है उसको हम ATT बोलते हैं। इसमें मेनली अपन डिस्कशन करेंगे पांच टाइप के ड्रग्स के बारे में। पांच टाइप ड्रग्स। तो फर्स्ट ड्रग्स होती है आइसोनियाजिड, दूसरी होती है रिफाम्पिसिन, तीसरी होती है इथाम्बुटोल, चौथी पाराजिनामाइड और पांचवी होती है स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन। इन ड्रग्स को पढ़ने से पहले एक बार थोड़ा सा आपको ले चलता हूं मैं टीबी पे। टीबी, टीबी क्या है? तो टीबी एक प्रकार की इन्फेक्शियस डिजीज है, कम्युनिकेबल डिजीज है, जो किसको अफेक्ट कर सकती है? लंग्स को भी अफेक्ट कर सकती है या फिर लंग्स के अदर देन जो पार्ट है उनको भी अफेक्ट कर सकती है। तो टीबी है, टीबी किसको मेनली लंग्स को अफेक्ट करती है। टीबी को हम बोलते हैं एक तो कोच फिनोमिना, टीबी को बोलते हैं हम कोच फिनोमिना, कोच फिनोमिना, क्योंकि इसको रॉबर्ट कोच ने इन्वेंटेड किया था। It is invented by Robert Koch. Robert Koch ने इसको इन्वेंटेड किया था, इसलिए इसको क्या बोलते हो? कोच फिनोमिना बोलते हो। ये क्या है? Gram positive, gram positive acid fast bacilli है, acid fast bacilli, gram positive acid fast bacilli है, जो किसको अफेक्ट करता है? मेनली लंग्स को अफेक्ट करता है, मेनली किसको अफेक्ट करेगा ये? लंग्स को। एरोबिक ग्राम पॉजिटिव, अगर स्पेसिफिक बोलना चाहूं तो एरोबिक, इस gram positive acid fast bacilli है। अब अपन दोस्तों बात करें कि इसका जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है, मतलब ये डिजीज किस प्रकार से स्प्रेड होती है, कौन सा वे है जिसके सहारे स्प्रेड होती है। तो फर्स्ट वन होता है ड्रॉपलेट। ड्रॉपलेट्स, ड्रॉपलेट्स का मतलब ये रहता है कोई भी पर्सन है जो इन्फेक्टेड है किससे, टीबी से, उसने स्नीजिंग की मतलब छींक, कफिंग की मतलब खांसा, उसकी वजह से क्या हुआ, उसने जो ड्रॉपलेट्स, उसके जो माउथ के ड्रॉपलेट्स थे वो कुछ इसने कहाँ डाल दी, इन्वायरमेंट में। और अगर हेल्थी पर्सन वहीं से गुजर रहा है और वो उनके कांटेक्ट में आ गया तो डायरेक्टली वो इसको क्या कर देगा, इन्फेक्टेड कर देगा। इसको आप क्या बोलते हो, ड्रॉपलेट। इसको क्या बोलते हो आप, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। तो अपने पढ़ा टीबी क्या है, टीबी किसको अफेक्ट कर रही है, लंग्स को अफेक्ट कर रही है मेनली, लंग्स के अलावा भी अफेक्ट कर सकती है। उसके बाद में अपन पढ़ा कि इसका दूसरा नाम क्या है, तो इसका दूसरा नाम है कोच डिजीज, क्योंकि अठारह सौ बयासी के अंदर रॉबर्ट कोच ने इसको क्या किया था, इन्वेंटेड किया था। किस प्रकार का बैक्टीरिया था, aerobic gram positive acid fast ये बेसिलाई है। टीबी दो टाइप की होती है। टाइप्स ऑफ टीबी की बात करें अपन तो दो टाइप की होती है। एक तो होती है पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, दूसरा होता है extra pulmonary tuberculosis, extra pulmonary tuberculosis. Name suggest कर रहा है कि जो पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस है किसको अफेक्ट करेगा, पल्मोनरी मतलब क्या होता है, लंग्स, मतलब ये किसको अफेक्ट कर रहा है, आपके लंग्स को अफेक्ट कर रहा है। दूसरा एक्स्ट्रा पल्मोनरी, एक्स्ट्रा पल्मोनरी का मतलब ये रहेगा कि other than lungs, extra pulmonary मतलब other than lungs. Other than lungs में कौन कौन से ऑर्गन है वो इंक्लूड हो सकते हैं, देखो इसमें एक तो लिम्फ नोड की टीबी हो सकती है, लिम्फ नोड, दूसरा मेनिंजीज, ब्रेन की जो मेनिंजीज होती है, डूरामेटर, अरेक्नॉइड और पायामीटर, मेनिंजीज को अफेक्ट कर सकता है, फेलोपियन ट्यूब को अफेक्ट कर सकता है, फेलोपियन ट्यूब, बोन को, स्किन को और इंटेस्टाइन को। मतलब अगर एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस की बात करूं मैं तो ये किस किस को अफेक्ट कर सकता है, फर्स्ट वन लिम्फ नोड को अफेक्ट कर सकता है, लिम्फ नोड, दूसरा मेनिंजीज, मेनिंजीज जो ब्रेन की जो कवरिंग होती है, डूरामेटर, अरेक्नॉइड, पायामीटर, तीन, तीनों को कॉम्बिनेशन में हम क्या बोलते हैं, मेनिंजीज बोलते हैं। उसके बाद fallopian tube, female reproductive system का एक पार्ट होता है, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसको आप क्या बोलते हो, फेलोपियन ट्यूब, जिसकी लेंथ कितनी टेन सेंटीमीटर के समथिंग होती है। उसके बाद में बोन, बोन की जो टीबी होती है उसको पोस्ट पॉट्स स्पाइन बोला जाता है, पॉट्स स्पाइन बोला जाता है। स्किन की टीबी हो सकती है जिसको, उसके बाद में इंटेस्टाइन की टीबी हो सकती है। ये था ओवरव्यू किसके ऊपर, टीबी के ऊपर। अब अपन ड्रग्स की बात करते हैं।
अब अपन ड्रग्स की बात करते हैं। ड्रग्स में आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन, इथाम्बुटोल, पाराजिनामाइड और लास्ट स्ट्रेप्टोमाइसिन। ये पढ़ने से पहले एक बार मैं आप लोगों का डिफरेंस क्लियर करना चाहता हूं बैक्टीरियोसाइडल और बैक्टीरियोस्टेटिक्स में। इसमें अपन पढ़ेंगे बैक्टीरियोस्टेटिक्स कौन सी ड्रग्स है, वो बैक्टीरियोस्टेटिक्स है, और कौन सी है जो बैक्टीरियोसाइडल है। बैक्टीरियोसाइडल दोस्तों, साइडल का मीन्स होता है किल करने वाला, मतलब ऐसी ड्रग्स जो बैक्टीरिया को किल कर रही है उसको आपने क्या बोल दिया, बैक्टीरियोसाइडल। दूसरा बैक्टीरियोस्टेटिक्स, ऐसी ड्रग्स जो बैक्टीरिया को किल तो नहीं कर रही है लेकिन उसकी ग्रोथ है ना उसको क्या कर रही है, इनिबिट कर रही है, मींस ग्रोथ इनिबिट। ऐसी ड्रग्स जो क्या कर रही है, बैक्टीरिया किल नहीं कर रही है लेकिन किल के अलावा क्या कर रही है, वो ग्रोथ को इनिबिट कर रही है, बैक्टीरियोस्टेटिक्स और बैक्टीरियोसाइडल। अब मैं आपको लेके चलता हूं आइसोनियाजिड पे। आइसोनियाजिड क्या है, मोस्ट टॉक्सिक। आइसोनियाजिड क्या है, मोस्ट टॉक्सिक ATT है। आइसोनियाजिड, आइसोनियाजिड है वो मोस्ट टॉक्सिक ATT. सबसे डेंजरस Anti tubercular therapy की बात करूं मैं तो कौन सी है, आइसोनियाजिड। आइसोनियाजिड की ये कौन सी कैटेगरी की होगी, तो ये होगी बैक्टीरियोसाइडल, बैक्टीरियोसाइडल कैटेगरी की होती है ये। इसको कभी भी डिवाइडेड डोज में नहीं देते हैं, never use divided dose, never use divided dose, मतलब कभी भी अपने को डिवाइड करके इस प्रकार से इसको नहीं देने, कभी भी अपने को डिवाइडेड डोज है उसके अंदर इसको काम में नहीं लेना है अपने को। उसके बाद में अपन बात करें आइसोनियाजिड क्या करती है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी कोज करती है। पेरिफेरल न्यूरोपैथी, पेरिफेरल न्यूरोपैथी क्या होती है, देखो एक तो होता है सेंटर, सेंटर एक होता है पेरिफेरल। सेंटर का मतलब ये रहेगा कि जो अपनी जो मिड लाइन है उसके पास में है, एकदम अपनी बॉडी के सेंटर में, उसको आपने क्या बोल दिया, सेंटर। बॉडी से जो दूर है उसको आपने क्या बोल दिया, पेरिफेरल। पेरिफेरल न्यूरोपैथी, न्यूरोपैथी का मतलब क्या होगा कि उस पर्सन को किस प्रकार के सिम्टम आने लग जाएंगे, नंबनेस वाले। उस पर्सन को कैसे सिम्टम आने लग जाएंगे, नंबनेस वाले।
उस पर्सन को कैसा फील होने लग जाएगा? नमनेस। लेकिन फील कहां होगा? वो सेंटर में नहीं होगा, अदर देन सेंटर, मतलब किसकी बात हो रही है? पेरिफेरल की बात हो रही है। उसके बाद में बात करें अपन, ये क्या है? Prophylactic, most prophylactic, most prophylactic ATT. दोस्तों प्रोफाइलेटिक का मीन्स ये होता है कि डिजीज को होने से पहले अगर आपने ये ड्रग्स दे दी तो उस पर्सन में रिस्क कम हो जाएगी डिजीज होने की। तो इसमें अपन कौन सी ड्रग्स काम लेते हैं, तो क्या आंसर होगा? आइसोनियाजाइड। ठीक है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी। अब पेरिफेरल न्यूरोपैथी को रोकने के लिए क्या करते हो आप? तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी को रोकने के लिए अपन क्या करते हैं? Vitamin B six, vitamin B six जिसका केमिकल नाम क्या है? पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन मतलब आप लोग आइसोनियाजिड दे रहे हो किसी पेशेंट को, पेरिफेरल न्यूरोपैथी नहीं कॉज करे वो, इसके लिए क्या दोगे उस पर्सन को? पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन किसको बोलते हैं? विटामिन बी सिक्स को। कितना? हंड्रेड एम जी, हंड्रेड एम जी उस पर्सन को दोगे आप जिसको आइसोनियाजिड चल रही है, ताकि ये क्या कर रही है, इसकी रिस्क है ना, रिस्क को कम कर रही है। किसकी रिस्क? पेरिफेरल न्यूरोपैथी। ये पेरिफेरल न्यूरोपैथी इसकी रिस्क को कम कर रहा है कौन? पायरिडॉक्सिन, विटामिन बी सिक्स। अब अपन बात करते हैं दोस्तों सेकेंड रिफाम्पिसिन के बारे में। रिफाम्पिसिन, रिफाम्पिसिन है वो सेकंड ATT है, इसको आर से डिनोट करते हैं अपन, रिफाम्पिसिन। रिफाम्पिसिन क्या है? ये भी एक प्रकार की बैक्टीरियो, बैक्टीरियोसाइडल ड्रग्स है, बैक्टीरियोसाइडल ATT है, यानी जो बैक्टीरिया किल करने वाली है वो ATT है। उसके बाद में इसको हमेशा आप कौन से रोड से देते हो? It is given by, given by oral route. Means इसको जब भी आप यूज में लोगे, कभी भी पेरेंटल रूट से या काम में नहीं लेना है, कौन से रूट से देना है? Oral route. ओरल रूट का मतलब थ्रू माउथ, माउथ से अपने को ये ड्रग्स है वो देनी है। उसके बाद में अपन बात करें माउथ से, अब इसको क्या देना है? एम्प्टी स्टमक। दूसरा सुनो, इसमें, इसमें क्या होगा? It use, use empty stomach, empty stomach मतलब खाली पेट। खाली पेट का मतलब ये रहेगा कि उस पर्सन को खाना खाने से एक घंटे पहले, खाना खाने से एक घंटे पहले अगर खाना खा लिया तो उसके दो घंटे बाद में, मतलब खाना खाने से एक घंटे पहले एम्प्टी स्टमक हो गया, और खाना खा लिया तो खाना खाने के बाद कितना डिले करना, कितना वेट करना है अपने को, दो घंटे तक अपने को वेट करना है। किस रूट से दोगे? ओरल रूट से दोगे। कौन सी ड्रग्स है? बैक्टीरियोसाइडल ATT, मतलब कैटेगरी के पूछे तो बैक्टीरियोसाइडल ATT है। कभी भी अपने को इसको क्या खाने के बाद, मतलब खाने के साथ में नहीं, इसको हमेशा एम्प्टी स्टमक है वो यूज करना है, एक घंटे पहले खाने के और दो घंटे बाद के अंदर है अपने को इसको यूज में लेना है।
उसके बाद में अपन बात करें कि इसकी जो कैटेगरी होगी, मतलब ये ड्रग्स आप दोगे तो पेशेंट आपके साथ में एक कंप्लेंट करेगा, पेशेंट आपके साथ में कंप्लेंट, वो कंप्लेंट क्या रहेगी, patient complaints, patient complaints urine colour change, urine colour change means अगर आप रिफाम्पिसिन दे रहे हो, रिफाम्पिसिन के साथ में यूरिन का जो कलर है वो चेंज देखने को मिलेगा। कैसा चेंज, तो कलर कैसा होगा, वो होगा रेड या फिर रेडिश, रेडिश कलर यूरिन। अगर इस प्रकार की रेड या फिर रेडिश कलर यूरिन प्रकार की कंप्लेंट कर रहा है पेशेंट आपके साथ में, तो ये इस ड्रग के साथ में क्या है, नॉर्मल है। मतलब इसका जो साइड इफेक्ट है वो क्या है, कलर चेंज करेगा। ये क्या है, नॉर्मल फाइंडिंग है उस पेशेंट के अंदर, क्योंकि किसकी वजह से हो रहा है, रिफाम्पिसिन की वजह से हो रहा है। ये अपन ने बात कर ली रिफाम्पिसिन के बारे में, आइसोनियाजिड हो गया, रिफाम्पिसिन। थर्ड पढ़ते हैं हम पाराजिनामाइड। अब पढ़ते हैं हम पाराजिनामाइड के बारे में। पाराजिनामाइड, पाराजिनामाइड है वो भी क्या है, एक प्रकार की कौन सी कैटेगरी ड्रग्स है, तो वो भी बैक्टीरियोसाइडल, बैक्टीरियोसाइडल कैटेगरी की है, बैक्टीरियोसाइडल ATT. इसकी जो डोज होगी, पारा मतलब देखो बड़ा, नाम क्या है बड़ा, मतलब कितनी, 1500 mg। जैसे अपन ने पढ़ा फर्स्ट कौन सी, आइसोनियाजिड। आइसोनियाजिड की जो डोज थी वो कितनी थी, 600 mg। लिख लेना आइसोनियाजिड 600 mg, means isoniazid की डोज पूछे तो डोज कितनी होगी, 600 mg। Rifampicin, rifampicin की डोज थी वो थी 450 mg। Rifampicin है वो 450 mg, ठीक है, आइसोनियाजिड 600 mg, rifampicin 450 mg। Pyrazinamide की पूछे तो कितनी, 1500 mg। अब मैं कह सकता हूं कि जो पाराजिनामाइड ड्रग्स है किस कैटेगरी है, तो मैं बोलूंगा ये कौन सी बैक्टीरियोसाइडल है। डोज पूछे तो कितनी है इसकी, 1500 mg है। उसके बाद में अगर किसी भी पर्सन के अंदर क्रोनिक यूज कर लिया जाए, chronic use, chronic use of pyrazinamide, तो ये क्या करेगी, हेपेटोटॉक्सिसिटी कोज करेगी। हेपेटोटॉक्सिसिटी, हेपेटोटॉक्सिसिटी, हेपेटो का मतलब क्या होता है, हेपेटो का मतलब होता है रिलेटेड टू किससे, लीवर से। टॉक्सिसिटी मतलब ये अपने डेंजरस इफेक्ट वो दिखा रही है। टॉक्सिसिटी का मतलब डेंजरस इफेक्ट, मतलब अगर आप लोगों ने लॉन्ग टाइम तक पाराजिनामाइड ड्रग्स का यूज किया तो ये अपनी लीवर के लिए कैसी खतरनाक साबित है वो हो सकती है। तीन ड्रग्स के बारे में पढ़ चुकी हैं अपन। नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन इथाम्बुटोल के बारे में। इथाम्बुटोल, इथाम्बुटोल मेन पांच ड्रग्स थी, उसमें चार नंबर की कौन सी ड्रग है, तो वो है इथाम्बुटोल। इथाम्बुटोल की जो कैटेगरी होगी वो कैसी होगी, बैक्टीरियोस्टेटिक्स। बैक्टीरियोस्टेटिक्स मतलब इस इथाम्बुटोल, अगर अपन बात करें ATT की, तो इथाम्बुटोल एक ऐसी ड्रग्स है जो कौन सी कैटेगरी की है, बैक्टीरियोस्टेटिक्स कैटेगरी के। इसकी डोज की बात करूं मैं, इसकी डोज होगी वो होगी बारह सौ, बारह सौ एम जी। पायराजिनामाइड थी पंद्रह सौ एम जी, इथाम्बुटोल कितनी है, बारह सौ एम जी। ये क्या करती है, ऑप्टिक न्यूराइटिस। देखो अगर ये ड्रग्स आप काम में लोगे तो ये क्या कॉज करेगी, ऑप्टिक न्यूराइटिस। देखो जहां कहीं भी आइटिस लग रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है, infection. Infection. Neura, neura related किससे है, नर्व के अंदर है ना, नर्व। नर्व भी कौन सी, ऑप्टिक। ऑप्टिक का मतलब जो विजन वाली है, विजन वाली। तो क्रेनियल नर्व कितनी होती है, बारह होती है। फर्स्ट नंबर ऑल्फैक्टरी, दूसरी ऑप्टिक, यानी दो नंबर की जो क्रेनियल नर्व है उसको अफेक्ट कर रही है। ऑप्टिक नर्व किसमें हेल्प कर रही थी, आपकी विजन में, मतलब विजन कैसा हो जाएगा, इंपेयर्ड हो जाएगा। कौन सी ड्रग्स के साथ में, इथाम्बुटोल के साथ में। इसलिए जो छोटे बच्चे होते हैं, never use, never use in young age children, young age children means ethambutol को कभी भी अपने को जो छोटे बच्चे होते हैं उनके साथ में काम में नहीं लेना है, उनको नहीं देना है। क्यों नहीं देना है, क्योंकि वो क्या करेंगे, ऑप्टिक न्यूराइटिस कोज करेंगे, और ऑप्टिक न्यूराइटिस वाला पेशेंट है वो रेड और ग्रीन, रेड, रेड कलर और ग्रीन कलर, इन दोनों में भेद है वो नहीं कर पाएगा, मतलब इसको रेड और ग्रीन कलर वाली ब्लाइंडनेस हो जाएगी। ब्लाइंडनेस कैसी होगी, रेड और ग्रीन कलर वाली। कौन सी ड्रग्स के साथ में, इथाम्बुटोल के साथ में। लास्ट वन पढ़ने वाले अपन स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन ये कौन सी कैटेगरी की है, कैटेगरी की बात करूं तो ये भी कौन सी, बैक्टीरियोसाइडल, बैक्टीरियोसाइडल कैटेगरी की होगी ये। अब इसकी डोज की बात करूं मैं तो डोज होगी इसकी साढ़े सात सौ एम जी, सात सौ पचास एम जी। ये एक ऐसी ड्रग्स होती है जिसको पेरेंटल रूट से काम में लेते हैं, पेरेंटल पेरेंटल रूट मतलब आप इस ड्रग्स को आईएम रूट से मोस्टली काम में लेते हैं, मतलब प्रिक करके दे रहे हो आप, इंजेक्शन फॉर्म में दे रहे हो, इसलिए इसको क्या बोल दिया, पेरेंटल रूट। इंपॉर्टेंट बात इसके अंदर, इसको क्या करना है, कभी भी प्रेगनेंसी के अंदर काम में नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? क्योंकि ये ऑटोटॉक्सिसिटी कॉज करती है, ऑटोटॉक्सिसिटी, ऑटोटॉक्सिसिटी कॉज करती है, जो कि अपनी आठ नंबर की जो क्रेन, जैसे मैंने अभी बताया बारह क्रेनियल नर्व, उसमें एट्थ वाले क्रेनियल नर्व है, एट्थ क्रेनियल नर्व है, उसको क्या करती है, ये डैमेज करती है, जिससे पर्सन को क्या हो जाएगा, डीपनेस, मतलब सुनाई नहीं देगा, डीपनेस मींस अगर इस ड्रग्स को आप प्रेगनेंसी में काम में ले रहे हो, प्रेगनेंसी में मतलब उसके वूम्ब के अंदर बच्चा है, वो पल रहा है, यूट्रस के अंदर बच्चा है, अगर आपने ये ड्रग्स काम में ली तो ये क्या करेगी, ओटोटॉक्सिसिटी कॉज करेगी, मतलब उसका जो सुनने की प्रोसेस है वो क्या हो जाएगी, इंपेयर्ड हो जाएगी, एट्थ क्रेनियल नर्व क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, इसलिए उस पर्सन को सुनाई नहीं देगा, नहीं बच्चा होगा वो कैसा होगा, डीप वाला होगा, इसलिए इसको आपको यूज में नहीं लेना है। दोस्तों अपने पढ़ा पांच ड्रग्स के बारे में, आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन, इथाम्बुटोल, पारासिटामोल, स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये थी ATT ड्रग्स। अब इसके बाद में अपन बात करते हैं डॉट्स की। इसके बाद अपन बात करते हैं डॉट्स थेरेपी की, डीओटीएस डॉट्स। देखो इसकी फुल फॉर्म होती है direct, direct observation treatment, treatment short course, short course. दोस्तों किसके लिए, टीबी के लिए, यानी टीबी को ट्रीट करने के लिए काम में लेते हैं। कब स्टार्ट हुई, तो स्टार्ट हुई थी 1993 के अंदर। डॉट्स थेरेपी है वो 1993 के अंदर स्टार्ट हुई थी। डॉट्स थेरेपी की अपन बात करें तो डॉट्स थेरेपी की जो फेजेस होती है वो दो फेज होती है। डॉट्स थेरेपी की दो फेज होती है, एक तो होती है इंटेंसिव फेज, एक होती है कंटिन्यूअस फेज। ठीक है, आईपी और सीपी शॉर्ट में बोला जाता है। इंटेंसिव फेज किसको बोलोगे, इंटेंसिव फेज उसको बोलोगे जो ट्रीटमेंट आप डॉट्स सेंटर पे दे रहे हो उसको आपने क्या बोला, इंटेंसिव फेज। लेकिन उसमें क्या रहेगा, अपन कैटेगरी की बात करें, एक तो होती है फेज की बात करें तो एक तो होती है आईपी, एक होती है सीपी, आईपी और सीपी। आईपी की full form intensive phase, intensive phase, CP की full form continuous phase, Continuous phase. Intensive phase की बात करें अपन तो ये कहां दी जाएगी आप लोगों को, ये दी जाएगी डॉट्स सेंटर पे, डॉट्स सेंटर पे, मतलब जहां डॉट्स प्रोवाइड की जा रही है वहीं पे दी जाएगी। इसमें क्या रहेगा, number of, number of drugs, number of drugs is more, time is less, time is less. Means अगर मैं आप लोगों को आईपी के बारे में बताऊं, इंटेंसिव फेज, इंटेंसिव फेज का मतलब ये रहेगा कि ये कहां दी जाएगी, डॉट सेंटर पे दी जाएगी फर्स्ट तो। दूसरा इसमें होगा क्या, तो उसमें क्या रहेगा, number of drugs is more, मतलब जैसे आइसोनियाज़िड, रिफाम्पिसिन, इथाम्बुटोल, पायराजिनामाइड, स्ट्रेप्टोमाइसिन, अपन पांच ड्रग्स का काम ले, काम में ले रहे थे ना, यूज में ले रहे थे। इसमें से जो ड्रग्स मोस्टली यानी ज्यादातर ड्रग्स है वो काम में ली जाएगी किसमें, आईपी के अंदर। टाइम is less, मतलब जैसे मोस्टली छह महीने के लिए डोज चलती है। टाइम is less मतलब अगर आप लोगों की ये दो महीने चल रही है तो जो छह महीने में अगर अपन लेस करें तो चार महीने कौन सी चलेगी, अपने की सीपी चलेगी, ठीक है। कंटिन्यूस फेज और इन, ये इंटेंसिव फेज। इंटेंसिव फेज का मतलब ये रहेगा डोर सेंटर पे दी जाएगी फर्स्ट थिंग। दूसरा इसका मतलब क्या था, इसका मतलब ये रहेगा number of drugs is more, मतलब दवाई है वो तो ज्यादा है लेकिन ड्यूरेशन कैसा है, कम है। इसके अपोजिट आओ, इसके अपोजिट अपन बात करें सीपी कंटिन्यूस फेज को नाम सजेस्ट कर कंटिन्यूस, कंटिन्यूस मतलब कंटिन्यू चलेगी, मतलब number of drugs is less, number of drugs क्या रहेंगे लेस, टाइम क्या रहेगा, टाइम is more. Continue मतलब कंटिन्यू देनी है। दोनों में डिफरेंस सुनो, आईपी और सीपी। आईपी में क्या रहे, क्या करोगे आप, पहले तो डोर सेंटर पे दी जाएगी। सीपी कहां पे दी जाएगी, तो ये होम पे दी जाएगी। सीपी की अगर मैं बात करूं तो ये कहां प्रोवाइड की जाएगी, होम पे। फर्स्ट डिफरेंस ये हुआ। दूसरे में number of drugs is more, किसमें, आईपी में। सीपी में number of drugs is less, इसमें ड्रग्स ज्यादा है, इसमें ड्रग्स क्या कम है। दूसरा इसमें टाइम is less, इसमें टाइम क्या है ज्यादा है। जैसे अगर ये दो महीने काम में ले रहे हो आप तो ये फिर अगर अपन छह महीने चल रही तो फिर ये कितना फोर मंथ के लिए काम में लोगे आप, ठीक है। आईपी और सीपी। उसके बाद में अपन बात करें कैटेगरी, तो कैटेगरी में अपन पढ़ते हैं कि इसकी कैटेगरी दो कैटेगरी की होती है। कैटेगरी, कैटेगरी ऑफ डॉट्स, दो कैटेगरी, कौन सी, एक तो रेड होती है, दूसरी होती है ब्लू। रेड कैटेगरी कब दोगे, ब्लू कैटेगरी कब दोगे। देखो रेड कैटेगरी का मतलब ये रहेगा new smear positive, किस टाइप के पर्सन को दोगे? न्यू स्मेयर पॉजिटिव। मतलब अगर आप लोगों ने टीबी को डायग्नोसिस करवाया तो टीबी डायग्नोसिस करने का तीन तरीका होता है। एक तो होता है स्पुटम कल्चर, एक होता है उसका चेस्ट एक्सरे और एक होता है उसका मॉन्टॉक्स टेस्ट। आप लोगों ने डायग्नोसिस करवाया, उसमें कंफर्म कर लिया, जैसे पर्सन ने स्पुटम कल्चर करवाया, कल्चर करने के बाद में कंफर्म कर लिया कि वो पर्सन किसका है, टीबी का है। टीबी नया पेशेंट है अभी आपके पास, अभी डायग्नोस होके आपके पास आया तो कौन सी कैटेगरी में रखोगे? रेड में, फर्स्ट। दूसरा new extra pulmonary tuberculosis means अगर कोई नया पेशेंट मिल रहा है, आपने डायग्नोसिस करवाया, डायग्नोसिस करवाने के बाद में आप लोगों को पता चला कि वो पर्सन किसका है, मतलब पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस नहीं है उसको, लेकिन कौन सी कैटेगरी की, सेकंड जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस वो है उसको, तो रेड वाली जो कैटेगरी है कौन से पर्सन को दोगे? तो फर्स्ट वन जो अभी रिसेंटली अभी आपके पास आई है, जो पॉजिटिव है टीबी से, उसको देना है। दूसरा जो अभी आपके पास आई है एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस वाला, किसको कौन सी कैटेगरी में रखोगे? रेड वाले में, ठीक है। दूसरा ब्लू कैटेगरी में सुनो, ब्लू कैटेगरी में कौन से आदमी को दोगे, कौन से पेशेंट को दोगे? तो एक तो होता है रिलेप्स, रिलेप्स, एक होता है डिफॉल्टर, डिफॉल्टर या फिर फेलियर। डिफॉल्टर का मतलब ये रहेगा कि पर्सन को क्या ट्रीटमेंट चल रहा था टीबी का, लेकिन किसी कारणवश उसने ट्रीटमेंट मिस कर दिया, मतलब अगर पंद्रह दिन से महीने से उसने दवाई वो नहीं ली, उसको आप क्या बोलते हो? डिफॉल्टर। फेलियर, देखो फेलियर का मतलब ये रहेगा पर्सन टीबी की दवाई तो ले रहा है, डोज थेरेपी है वो तो ले रहा है, लेकिन वो दवाई ये काम नहीं कर रही है, वो दवाई उसके ऊपर क्या हो गई, फेल हो गई। रिलेप्स मतलब हिडन वाली जो फेलियर हो गई, इस कंडीशन में कौन सी कैटेगरी में रखोगे उस पर्सन को? ब्लू में। अपन ने डोट्स की दो कैटेगरी के बारे में डिस्कशन किया, एक तो थी रेड, एक थी ब्लू। ब्लू रेड किसको दोगे? तो एक तो न्यू स्मेयर पॉजिटिव, मतलब आपने डायग्नोसिस करवाया, आपने उसका स्पुटम कल्चर करवाया, कफ की जांच करवाई, बलगम की जांच करवाई, उसमें निकला कि पर्सन पॉजिटिव है, कौन सी कैटेगरी में रखोगे? रेड वाले में, ठीक है। कौन सी दवाई स्टार्ट करोगे? रेड वाले कैटेगरी दवाई है, रेड वाला जो पत्ता है ना वो स्टार्ट करना है। उसके बाद में अपन बात करें दूसरी, दूसरी कौन सी? न्यू एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, मतलब कोई पर्सन है जो अभी डायग्नोसिस होकर आया आपके पास में, लेकिन टीबी कौन सी है? पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस नहीं है। जैसे मैंने अभी आपको रिसेंटली बताया था कि ट्यूबरक्लोसिस दो टाइप की, पल्मोनरी और एक्स्ट्रा पल्मोनरी। एक्स्ट्रा पल्मोनरी में कौन सी? लिम्फ नोड की टीबी हो सकती है, बोन की हो सकती है, स्किन की हो सकती है, इंटेस्टाइन की हो सकती है, मेनिंजिस की हो सकती है, उसमें से कोई टीबी है तो कौन सी? रेड कैटेगरी वाली, ठीक है। दूसरा बात करें अपन ब्लू वाली, ब्लू वाली में रिलेप्स केसेस है, डिफॉल्टर है। डिफॉल्टर मतलब पर्सन ने दवाई तो डोट्स थेरेपी स्टार्ट तो कर दी थी, लेकिन अब एक महीने से पंद्रह दिन से मिस कर दी, ले नहीं रहा है, कौन सी कैटेगरी की? ब्लू वाली, ठीक है। जब स्टार्ट करनी है तो कौन सी कैटेगरी स्टार्ट करोगे? ब्लू वाली। उसके बाद में फेलियर, मतलब पर्सन डोट्स थेरेपी तो ले रहा है लेकिन किसी कारणवश से क्या हो गई, वो फेल हो गई। अब देखो अपन बात करते हैं कि इसमें किस किस प्रकार से, जैसे ये एच आर जेड ई।
जो कोष्टक से पहले लिखा हुआ है वो हमेशा किसको डिनोट करता है, ये मंथ को डिनोट करता है। कोष्टक से जो पहले लिखा हुआ है वो हमेशा किसको डिनोट करेगा, मंथ को। कोष्टक के बाहर लिखा हुआ है वो किसको डिनोट कर रहा है, आपके सप्ताह को। ये किसको, माह को डिनोट कर रहा है, और ये किसको डिनोट कर रहा है, सप्ताह को डिनोट कर रहा है। मतलब ये ड्रग्स आपको देनी है सप्ताह में तीन बार, कितने दिनों तक, दो महीने तक, सप्ताह में तीन बार देनी है, मतलब अल्टरनेटिव देनी है आप लोगों को। क्या हो गई ये, आईपी हो गई, इंटेंसिव फेज। इंटेंसिव फेज का मैंने, मैंने जो डेफिनेशन बताई वो क्या थी, number of drug is more, बस ड्यूरेशन देखो, number of drug is more, देखो इसमें चार प्रकार कैटेगरी, चार ड्रग्स काम ले रहे, आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन, पाराजिन और इथाम्बुटोल, चार ड्रग्स हो गई। डेफिनेशन बताई थी मैंने क्या, नंबर ऑफ ड्रग है वो क्या होंगे, मोर होंगे, ड्यूरेशन लेस। अब देखो ड्यूरेशन लेस मतलब छह में से केवल दो महीने के लिए काम में ले रहे हो आप, इसलिए क्या बोल दिया, ये क्या हो गई आईपी। दूसरा बात करते हैं सीपी की। सीपी का मतलब क्या रहेगा, कंटिन्यूस फेज। कंटिन्यूस फेज में आप इसको आइसोनियाजाइड और रिफाम्पिसिन दे रहे हो, ठीक है। इससे पहले कितने, चार महीने के लिए। अब इसको अपन बात करें सप्ते में ही है, सपोज करो दो टाइम है, तीन टाइम है, इस हिसाब से अपन ने बता लिया कि आईपी और सीपी क्या है, कैटेगरी क्या है, डॉट्स क्या है, डॉट्स कब आया, कौन कौन सी ड्रग्स है, वो अपन काम लेते हैं। उसके बाद में अपन बात करते हैं कि इसमें जो मोनो ड्रग रेसिस्टेंट टीबी क्या हो रहती है ना, मोनो न्यू टर्म है mono drug resistant TB, resistant TB. देखो मोनो का मतलब रहता है सिंगल, मोनो का मतलब रहेगा सिंगल, रेसिस्टेंट का मतलब उस बंदे में प्रतिरोध पैदा हो गया किसके अगेंस्ट, टीबी की जो ड्रग्स है। Mono mono drug resistant TB मतलब इस पर्सन में टीबी की जो दवाई चल रही थी उसमें से एक ड्रग से क्या हो गया, रेसिस्टेंट डेवलप हो गया, रेसिस्टेंट फ्रॉम वन ATT, मतलब एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग्स चल रही थी उसमें से एक ड्रग्स में इसमें क्या हो गया, रेसिस्टेंट हो गया, ठीक है। दूसरा अपन बात करें poly, poly drug resistant. Poly drug resistant का मतलब ये देखो, पोली मतलब more than, more than one, more than one मतलब एक से ज्यादा ड्रग रेसिस्टेंट टीबी। इस पर्सन में रेसिस्टेंट डेवलप हुआ है लेकिन एक से ज्यादा, एक से ज्यादा जो ड्रग्स थी ना उसका रेसिस्टेंट हो गया, लेकिन, लेकिन अभी आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन से डेवलप नहीं हुआ है, आइसोनियाजिड एंड रिफाम्पिसिन दोबारा सुनो, मोनो ड्रग रेसिस्टेंट टीबी में उस पर्सन को रेसिस्टेंट डेवलप हुआ है किसी एक प्रकार की ATT थी, पांच थी ना, उसमें से एक ही ड्रग्स थी ना, उसे रेसिस्टेंट डेवलप हो गया, मतलब वो उस पर काम नहीं कर रहे, उसको क्या बोल दिया, मोनो ड्रग रेसिस्टेंट टीबी। दूसरा बात करें पॉली ड्रग रेसिस्टेंट टीबी, मतलब एक से ज्यादा ड्रग से काम करना बंद कर दिया, लेकिन उसमें अभी इंक्लूड नहीं किए कौन सी, आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन, मतलब ये दोनों ड्रग्स तो अभी काम कर रही है, लेकिन इनके अलावा जो तीन ड्रग्स है उसमें से किसी एक या दो, मतलब एक से ज्यादा ड्रग्स में उसमें क्या डेवलप हो गया, रेसिस्टेंट डेवलप हो गया, उसको आप लोगों ने क्या बोल दिया, poly drug resistant TB. Next बात करते हैं multi drug resistant TB. Multi drug multi drug resistant TB, resistant TB मतलब मल्टी मतलब बहुत ज्यादा, दो से भी ज्यादा, इसमें एक से ज्यादा हुई थी, मल्टी मतलब बहुत ज्यादा, वेरी बहुत ज्यादा ड्रग से उस पर्सन को क्या हो गया, रेसिस्टेंट डेवलप हो गया। उसमें इसमें आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन इंक्लूड नहीं थी, लेकिन इसमें ये दोनों भी इंक्लूड है, मतलब जो आल प्रकार की आल प्रकार की जो ATT वाली ड्रग्स थी उसे क्या हो गया, इसको आइसो वो रेसिस्टेंट डेवलप हो गया, जिसमें इंक्लूड कौन सी है, आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन भी इंक्लूड है, इसमें ये इंक्लूड नहीं थी, सभी ड्रग्स था लेकिन इनसे नहीं थी, अब इसमें इससे भी रेसिस्टेंट डेवलप हो गया, उसको आप लोगों ने क्या बोल दिया, मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट टीबी बोल दिया। ठीक है, अपन बात करें मोनो, मोनो में एक ड्रग से, बात करें पॉली ड्रग में, पॉली में एक से ज्यादा ड्रग से, लेकिन अभी आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन से रेसिस्टेंट डेवलप नहीं हुआ। मल्टी ड्रग की बात करें अपन तो कौन सी, विभिन्न प्रकार की जो ड्रग्स थी उससे डेवलप हो गए, उसमें इंक्लूड कौन सी थी, आइसोनियाजिड रिफाम्पिसिन इसमें बची हुई थी, उसमें इसमें भी क्या हो गया, रेसिस्टेंट डेवलप हो गया। तो ये थी अपनी डॉट्स थेरेपी, ये थी अपनी ATT anti tubercular therapy. तो thank you so much guys, अगर हमारी क्लासेस आपको अच्छी लग रही है लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।